हेलो एवरीवन, मैं Ranjana Gupta फिर से आपके सामने B.Sc सेकेंड ईयर के एक नए टॉपिक के साथ, जिसमें मैं स्टार्ट करूंगी जनरल कैरेक्टर्स ऑफ Arthropoda. इससे पहले मैंने B.Sc फर्स्ट ईयर की जो सीरीज़ स्टार्ट की है वो आपने देखी होगी, लेकिन अब उसी कंटिन्यूशन में B.Sc सेकेंड ईयर के वीडियोज़ भी मैं स्टार्ट कर रही हूँ। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, जिसका नाम है general characters of Arthropoda, phylum Arthropoda. पहले आपको मैंने जब क्लासिफिकेशन बताया था उसमें बताया था कि हमारे पास डिफरेंट फाइलम्स हैं, तो उसमें सेकेंड ईयर में जो टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं, जहाँ से स्टार्ट करते हैं, वो है phylum Arthropoda. तो Arthropoda के जनरल कैरेक्टर्स हम देखें तो सबसे पहला कैरेक्टर है बॉडी बायलेटरली सिमेट्रिकल। इसका मतलब क्या है? बायलेटरली सिमेट्रिकल क्लासिफिकेशन के टाइम पे भी मैंने बताया द्विपार्श्व समिति, मीन्स यदि हम बॉडी को लॉन्गिट्यूडनली दो पार्ट में डिवाइड करें तो वो इक्वली हाफ में डिवाइड हो जाए, that is bilaterally symmetrical. Second point है ट्रिप्लोब्लास्टिक, मीन्स त्रिस्तरीय, मतलब तीनों स्तर जो उसके अंदर विकसित हो चुके हैं, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, थ्री लेयर्स होती हैं। हमने क्लासिफिकेशन के टाइम पे बताया था protoplasmic level of organisation, diploblastic, triploblastic. तो यहाँ पर एनिलिडा से जो है हमारे ऑर्गेनिज्म है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक हो चुके होते हैं, मीन्स तीनों जो लेयर्स हैं वो प्रॉपरली डेवलप हैं, इसीलिए मैंने लिखा है एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म प्रेजेंट। उसके बाद आता है थर्ड पॉइंट हमारा jointedappendages. Jointedappendages means जो उनके उपांग हैं वो कैसे हैं, संधियुक्त। संधियुक्त उपांग मीन्स उनमें जॉइंट्स हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल स्ट्रेट इनमें कोई जॉइंट नहीं हो, इनमें जॉइंट्स प्रेजेंट होते हैं इसलिए। और ये बहुत ही स्पेसिफिक करेक्टर है Arthropoda का। जब भी आपसे कभी भी एग्जाम के अंदर जनरल कैरेक्टर्स में पूछा जाए तो ये मेन करेक्टर में आता है कि Arthropoda का सबसे मेन करेक्टर एक तो थ्री पेयर ऑफ लेग्स होते हैं और दूसरा है जॉइंटेड अपेंडेजेस। नेक्स्ट पॉइंट आता है body cavity filled with colourless haemocoel. Colourless haemocoel, haemo का मतलब होता है ब्लड, मीन्स इसके अंदर जो ब्लड है वो कैसा है, कलरलेस। इसका मतलब उसके अंदर कोई भी पिगमेंट मीन्स वर्णक प्रेजेंट नहीं है। और हीमोसील क्यों कहा है हमने? हीमोसील इसलिए कहा है क्योंकि अंदर जो, इसके अंदर जो सर्कुलेटरी सिस्टम है, रक्त परिसंचरण तंत्र है, वो ओपन टाइप का है। मीन्स सीलोम के अंदर जो स्पेसिस मीन्स साइनसिस जिन्हें हम बोलते हैं, रक्त स्थल, उनमें जो ब्लड है, रक्त है, वो भरा हुआ रहता है। इसलिए हमने इसको जो ब्लड के बारे में बताया है, रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में जो चीज़ बताई है, हीमो जो बॉडी कैविटी है वो हीमोसील है, मीन्स रक्त से भरी हुई है।
नेक्स्ट पॉइंट आता है exoskeleton consist of chitin. Exoskeleton means Hindi में हम उसे बोलते हैं बाह्य कंकाल। तो उसके ऊपर एक जनरली आपने देखा होगा बहुत सारे इंसेक्ट्स आप जो हैं वो सारे Arthropoda के अंदर आते हैं। आपने देखा होगा कॉकरोच है, एंट है, इन सब के ऊपर एक काइटिन की कवरिंग होती है जो कि टाइम टू टाइम उसका निर्मोचन होता रहता है, मोल्टिंग होती रहती है, वो उनकी बॉडी से चेंज होती रहती है। तो जो बॉडी कवरिंग है वो काइटिन की बनी हुई होती है इसके अंदर। बोथ टेरेस्ट्रियल एंड एक्वेटिक, ये दोनों ही तरह के होते हैं, एक्वेटिक और टेरेस्ट्रियल मीन्स जलीय और स्थलीय। जल में भी पाए जाते हैं। जल में जैसे आपने नाम सुना होगा झींगा मछली, जिसे हम बहुत कॉमनली जानते हैं, प्रॉन, उसकी तो डिटेल स्टडी भी आपको पूरी करनी है। तो प्रॉन है, और जो टेरेस्ट्रियल में आपने जनरली कॉकरोच है, एंट है, नंबर ऑफ इंसेक्ट्स हैं जो आपने देखे होंगे। Compound eyes with mosaic vision. Compound eyes, इनकी क्या खासियत होती है? कंपाउंड आइज वो आइज होती हैं जिनमें जो इमेज है वो पार्ट्स में बनती है। इसमें नंबर ऑफ जो, जब हम इसका डिटेल स्ट्रक्चर यदि आई का पढ़ें तो उसमें देखिए नंबर ऑफ ओमेटेडिया होते हैं, वो each ommatidia form a complete image. So इसीलिए जो विजन है इसका जो मोज़ेक विजन कहलाता है। तो इसके अंदर आइज जो है वो स्पेसिफिक टाइप की है, compound eyes and mosaic vision, ये भी एक करेक्टरिस्टिक फीचर है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते हर इंसेक्ट के अंदर या हर आर्थ्रोपोड के अंदर ही कंपाउंड आइज होती हैं। कभी-कभी हमें सिंपल आइज भी देखने को मिलती हैं, लेकिन कॉमनली कंपाउंड आइज ही होती हैं। वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम, जो नर्वस सिस्टम है वो कैसा है? वेल डेवलप्ड, मतलब पूरी तरह से विकसित। अब हम लेस डेवलप्ड, वेल डेवलप्ड कैसे कह रहे हैं? स्टार्टिंग में जब हम देखते हैं पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा, तो इसमें हमें नर्वस सिस्टम के नाम पे केवल नर्व फाइबर्स, वो भी केवल हमें सीलेंट्रेटा में स्टार्टिंग दिखाई देती है, जिन्हें हम सीलोमोसाइट्स भी बोलते हैं। अब यहाँ पर फिर स्पेसिफिक क्या है, यहाँ पर यदि हम बात करें, जब हम नर्वस सिस्टम की बात करते हैं तो स्टार्टिंग में develop ganglions and nerves, ventral nerve cord. तो यहाँ पर वेंट्रल नर्व कॉर्ड भी हमें दिखाई देगी, ब्रेन का भी डेवलपमेंट हुआ है और जो नर्व्स हैं वो भी फुली डेवलप्ड हैं। इसके साथ साथ जो हम बात करें गैंग्लियंस, वो भी डेवलप्ड है, जिनसे डिफरेंट बॉडी पार्ट्स के लिए नर्व्स की सप्लाई होती है। Head with brain, antennae, statocyst, hairs etcetera like sense organs. मैंने पहले ही कहा है, यहाँ पे जब मैं नर्वस सिस्टम की बात कर रही थी कि ब्रेन भी डेवलप्ड है, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं हेड के अंदर ब्रेन का डेवलपमेंट है और ब्रेन के चारों ओर गैंग्लियन, दोनों तरफ जो गैंग्लियंस डेवलप होते हैं उनसे नर्व्स निकलती हैं। तो पूरा जब नर्वस सिस्टम की स्टडी हम करेंगे तब हमें पता चलेगा कि किस तरह से जो वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम हमें इसके अंदर दिखाई देता है। उसके अलावा आपने देखा होगा इनकी अपेंडेजेस की कॉकरोच के अंदर एक बहुत लंबी लंबी बिल्कुल स्पाइन लाइक स्ट्रक्चर्स दिखाई देते हैं। They are antennae, they are sense organs. इसी तरह सेकेंड ईयर के अंदर हम उस पर बेसिलिन अप्लाई करके हम उसका ग्रूमिंग बिहेवियर भी स्टडी करते हैं। इसी तरह स्टेटोसिस्ट, स्टेटोसिस्ट का क्या रोल है? स्टेटोसिस्ट जो है इनको जो मेनली ऑर्गेनिज्म वाटर के अंदर मीन्स एक्वेटिक हैं, उनमें इनको बॉडी को बैलेंस करने में हेल्प करता है, मीन्स इक्विलिब्रियम मेंटेन करने में हेल्प करता है। मीन्स यदि किसी वजह से ये टिल्ट हो जाए या पलटने लगे तो इनको वापस से अपनी राइट पोजीशन में आने के लिए स्टेटोसिस्ट जो है हेल्प करता है। उसके बाद हेयर हम जानते हैं सेंस ऑर्गन की तरह काम करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है circulatory system open type with arteries and dorsal heart. Circulatory system से ये तो मैंने आपको यहाँ हीमोसील बता रही थी, तभी मैंने आपको क्लियर कर दिया था कि जो सर्कुलेटरी सिस्टम है वो ओपन टाइप। अब ओपन टाइप हमने क्यों कहा, क्योंकि यहाँ पर जो है आर्टरीज वेन्स में ब्लड प्रॉपरली फ्लो नहीं करता। ब्लड के आर्टरीज तो हैं लेकिन कोई वेन्स नहीं है, मीन्स धमनियाँ और शिराएँ दो तरह की हमारे अंदर जो रक्त नलिकाएँ होती हैं उनमें से केवल यहाँ पर एक ही प्रकार की रक्त नलिकाएँ हैं। कौन सी हैं? आर्टरीज, जिन्हें हम धमनियाँ कहते हैं, लेकिन कोई भी वेन्स यहाँ पर डेवलप्ड नहीं है। तो अब हम देखें, और डोर्सल हार्ट है, हार्ट भी जो है दोनों तरफ का जो ब्लड है वो फ्लो करता है। तो सर्कुलेटरी सिस्टम जो है, और यहाँ पर तो मेन रोल प्ले क्या करते हैं, जो हीमोसील है वो सर्कुलेटरी सिस्टम में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो ब्लड जो है हीमोसील के अंदर भी जाता है और वहाँ से पूरी बॉडी के अंदर इसका सर्कुलेशन होता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा एलिमेंट्री कैनाल, जिसमें मैंने होता है कंप्लीट। कंप्लीट का मतलब होता है माउथ और एनस, जबकि दोनों ही प्रेजेंट होते हैं तभी हम जो डाइजेस्टिव सिस्टम है या पाचन तंत्र है उसको पूर्ण मानते हैं। यदि उनमें से एक भी पार्ट अनुपस्थित है, एब्सेंट है, तो उस डाइजेस्टिव सिस्टम को हम इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम कहते हैं। इसके बाद आता है एक्सक्रीशन, उत्सर्जन। अब यहाँ पर क्योंकि मैंने दोनों ही टाइप के आपको ऑर्गेनिज्म बताया कि दोनों ही टाइप के होते हैं, एक्वेटिक भी हैं, टेरेस्ट्रियल भी हैं, जलीय और स्थलीय। तो जो उनके अंदर एक्सक्रीशन है, उत्सर्जन की प्रक्रिया है, दोनों में अलग अलग तरह है। जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनमें कॉक्सल ग्लैंड से जो है एक्सक्रीशन होता है, नाइट्रोजनस वेस्ट जो है वो कॉक्सल ग्लैंड द्वारा एक्सक्रीट आउट होते हैं, जबकि जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म है उनमें मेलपीजन ट्यूब्यूल जो है वो अपना एक्सक्रीशन में रोल प्ले करती है। इसी तरह नेक्स्ट पॉइंट है show sexual dimorphism, means morphologically they are sexually differ. Male and we can distinguish between male and female easily. So we can say they are unisexual. ये एक लिंगी होते हैं, मीन्स मेल और फीमेल जो है वो इसमें हम सेपरेट देख सकते हैं। ऐसा नहीं होता कि दोनों ही सेक्स ऑर्गन्स एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर होते हैं। जिन ऑर्गेनिज्म के अंदर हमें एक ही मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स दिखाई देते हैं एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर, उनको हम हर्मेफ्रोडाइट भी बोलते हैं, उभयलिंगी भी बोलते हैं। रेस्पिरेशन, श्वसन, वो भी जो टेरेस्ट्रियल एनिमल्स हैं और एक्वेटिक एनिमल्स उनमें अलग-अलग तरीके से होता है। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स जो स्थलीय जीव हैं उनके अंदर trachea और booklung के द्वारा होता है, जबकि जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं उनमें या तो उनकी त्वचा क्यूटे, जो क्यूटे, क्यूटेनियस सरफेस और गिल्स जो गलफड़े जिन्हें हम कहते हैं उनके द्वारा होता है। नेक्स्ट है डेवलपमेंट डायरेक्ट और इनडायरेक्ट और पार्थिनोजेनेटिकली। इनका जो डेवलपमेंट मीन्स जो विकास है वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हम किस बेस पे कहते हैं। डायरेक्ट जबकि जो एग है उसके अंदर हैचिंग होती है तो उससे जब जो ऑर्गेनिज्म बाहर आता है वो यदि बिल्कुल जस्ट लाइक एडल्ट हो तब हम उसे मीन्स उसे निम्फल स्टेज बोला जाता है, that is called direct development. Indirect development means जबकि डिफरेंट लार्वल स्टेज से वो क्रॉस होते हुए एडल्ट लाइक स्टेज में पहुंचता हो तब उसे हम कहते हैं इनडायरेक्ट डेवलपमेंट, मीन्स प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष विकास। अब एक और है इसमें पार्थिनोजेनेटिकली। पार्थिनोजेनेसिस जिसे हम हिंदी में बोलते हैं अनिषेचक जनन, मीन्स जहाँ पर फर्टिलाइजेशन ही नहीं हो रहा, विदाउट फर्टिलाइजेशन जो है वो डेवलपमेंट हो रहा है। ये हम आपको बता सकते हैं हनी बी जो होती है उसके अंदर जो ड्रोन्स डेवलप होते हैं उनके अंदर डिवीजन ऑफ लेबर होता है और वहाँ पर ड्रोन्स होते हैं, they are developed parthenogenetically, they are help only in to fertilize females, या हम कह सकते हैं they are sterile. Next point है only invertebrates with flying forms. पूरे इन्वर्टिब्रेट्स के अंदर हम देखें means from protozoa to echinodermata, only arthropods के अंदर ही हमें फ्लाइंग फॉर्म्स मीन्स जो उड़ने वाले जीव हैं वो दिखाई देते हैं। उड़ने वाले जीव हैं जो बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं जो फ्लाई करते हैं, मीन्स आप butterfly, moth, dragon fly, number of insects हैं जो कि फ्लाई कर सकते हैं। तो फ्लाइंग फॉर्म्स बाकी आप देख लीजिए प्रोटोजोआ, पॉरीफेरा, सीलेंट्रेटा, मोलस्का, एनिलिडा, किसी के अंदर भी जो है हमें फ्लाइंग फॉर्म्स देखने को नहीं मिलती हैं। एंड लास्ट पॉइंट है फर्टिलाइजेशन इंटरनल। इनके अंदर जो फर्टिलाइजेशन है वो इंटरनल मीन्स ओवा और स्पर्म्स का जो फ्यूजन है वो बॉडी के अंदर ही होता है, inside he they fuse, then female produce eggs, then development start. Thank you.